नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। और आज हम आपको घुमाने वाले हैं chhatarpur मंदिर, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है, काफ़ी लोग यहाँ पे आते हैं। और अभी आप देख सकते हैं कि मैं एंट्री गेट के पास हूँ। ये जो गेट है ये एंट्री गेट है और यहाँ से प्रारंभ होता है जो यात्रा होता है यहाँ पे chhatarpur मंदिर, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है, काफ़ी संख्या में लोग आते हैं। और मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि एक से एक मंदिर है यहाँ पे, नीचे जो इतना सुंदर बनाया गया है बहुत ही अद्भुत तरीके से। तो ये सब कुछ अभी हम आपको बताने वाले हैं। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और अभी पूरा वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा, मैं अभी आपको सब कुछ इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं ये सब कुछ अभी हम बताने वाले हैं। और अभी आप देख सकते हैं जो दृश्य है, ये जो एंट्री गेट है यहाँ पे मैं हूँ। और यहाँ का आप देख सकते हैं जो फर्स्ट में जैसे ही आप इन करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है एक सामने सा इस टाइप से रोड मिलेगा और एक यहाँ पे सामने उस टाइप से। तो आपको इधर वाले रोड पे आना है, जिधर भी आप घूम सकते हैं। पीछे जो आप देख सकते हैं कितना अद्भुत तरीके से ये मंदिर बना गया है, इसके बारे में भी अभी हम चर्चा करेंगे कि क्या है क्या है इसमें ये सब कुछ। तो आइए और चलते हैं आगे और देखते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे। ये है दोस्तों यहाँ का जो है दृश्य, आप देख सकते हैं कि इतना बड़ा गेट है कि इसके बारे में भी आप ऐसा गेट आप कभी नहीं देखे होंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लॉक लगाया गया है और काफ़ी बड़ा गेट है, चूँकि इतना बड़ा गेट मतलब मैंने कभी नहीं देखा था लाइफ में। तो ये आप देख सकते हो कि यहाँ का अद्भुत दृश्य कि ये भी बहुत ही बड़ा क्षेत्र में बनाया गया है। तो अभी और इसमें हम देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। ये है यहाँ का अनोखा दृश्य जो कि आप देख सकते हो, जो बजरंगबली जो कि माना जाते हैं, इनका यहाँ पे बहुत ही बड़ा स्टेचू बनाया गया है, जो कि आप देख सकते हैं कितना बड़ा ये बनाया गया है। तो ये काफ़ी अद्भुत दृश्य है जो कि आप यहाँ पे घूम सकते हैं। और यहाँ पे आने के लिए आपको जो मैंने बताया कि वैसे आना पड़ेगा गेट के द्वारा, फिर आपको यहाँ पे आने के लिए कोई चार्जेज नहीं लगते, बिल्कुल फ्री है। यहाँ पे देख सकते हैं जी काफ़ी लोग यहाँ पे आए हुए हैं, काफ़ी लोगों की भीड़ है। यहाँ पे आप आ सकते हैं। इधर ग्राउंड है, ग्राउंड में भी आप घूम सकते हैं। ये जो मंदिर है ये समाधि स्थल की तरफ है, दो साइड मंदिर है, एक आपको जो सामने नज़र आ रहा है रोड के उस साइड और एक इस साइड। तो ये दोनों जगह पे आप घूम सकते हैं, पहले उस साइड या पहले इस साइड, जहाँ भी आपको घूमना हो। यहाँ पे खेलने का भी जगह है जहाँ पे लोग खेलते हैं, आप देख सकते हो ये ग्राउंड है पूरा। और ये अनोखा दृश्य जो यहाँ का है ये आप देखे होंगे, काफ़ी सारे वीडियोज़ में देखे होंगे, काफ़ी सारे टेलीविज़न कहीं ना कहीं आप ज़रूर देखे होंगे कि यहाँ पे जो ये स्टेचू बनाया गया है ये काफ़ी बड़ा है बजरंगबली का, आप देख सकते हैं, जो काफ़ी अद्भुत दृश्य है। तो यहाँ पे भी आप जाके और घूम सकते हैं और इसमें आप देख सकते हैं। और यहाँ के आने के लिए मैंने बता दिया आपको कैसे आना है।
यहाँ पे कोई चार्जेज नहीं है, फ्री है बिल्कुल। और ये जो सामने नज़र आ रहा है ये आपका मंदिर पड़ता है, जो कि और भी आप घूम सकते हैं वहाँ पे जाके अंदर घुस के। और ये आपका इस साइड का जो लोकेशन था, इस साइड का ये लोकेशन है, तो यहाँ भी आप घूम सकते हैं। रात को काफ़ी अद्भुत दृश्य यहाँ काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। तो ये यहाँ का मेन था जो कि आप घूम सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों। Thank you. तो ये था दोस्तों हनुमान मंदिर, जो कि आप देख सकते हैं जो मेरे पीछे है हनुमान जी का बहुत ही बड़ा जो है स्टेचू बना हुआ है, मूर्ति बना हुआ है। आप देख सकते हैं काफ़ी लंबा और काफ़ी बड़ा है। तो ये हनुमान मंदिर आपको यहाँ पे आना पड़ेगा। यहाँ पे आपको शूज वगैरह खोल के आपको अंदर जाना पड़ेगा और वहाँ पे आप दर्शन कर सकते हैं। तो ये हनुमान मंदिर है जो कि काफ़ी अद्भुत और कहीं ना कहीं आपने ज़रूर देखा होगा काफ़ी जगह पर इनका दृश्य। तो ये था, और मैं अभी आपको घुमाऊँगा यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं। ये यहाँ का हॉल है जहाँ पे सत्संग समारोह होता है, जो कि काफ़ी बड़ा क्षेत्र में है ये हॉल। आप देख सकते हैं कि इसका लोकेशन जो है अभी फ़िलहाल खाली है, लेकिन ये काफ़ी बड़ा क्षेत्र में है ये जो हॉल है। तो यहाँ पे भी आप घूम सकते हैं। ये आपको अंदर पे ही है जहाँ पे सत्संग समारोह बीच बीच में होते ही रहता है। और ये पूरा लोकेशन है दोस्तों जो मंदिर के अंदर का परिसर का है, वो आप देख सकते हैं कि अलग अलग तरीके के लोग यहाँ आते हैं, अलग अलग बहुत ही ज़्यादा भीड़ होती है, लोगों की संख्या काफ़ी होती है। और कुछ लोग यहाँ पे ऐसे ही अपना जो है टाइम स्पेंड के लिए आ जाते हैं, बैठ जाते हैं। तो यहाँ पे आने के लिए आपको chhatarpur जो है मेट्रो स्टेशन उतरना पड़ेगा। वहाँ से लगभग 200 मीटर आगे है, जो कि आप पैदल भी आ सकते हैं या 10 रुपये किराया दे के भी आ सकते हैं, जैसो आपको सुविधा मिले। और ये यहाँ का जो है मेन, वो मैंने आपको बताया। तो ये था दोस्तों chhatarpur मंदिर, जो कि काफ़ी फेमस है। और यहाँ पे खास करके फेमस है मंदिरों में, जो कि काफ़ी लोग जानते हैं और काफ़ी मतलब पूरा फेमस है कि जो chhatarpur है वो मंदिर में ख़ास है। और दूर दूर से यहाँ पे लोग आते हैं, काफ़ी दूर दूर से आते हैं, जनसंख्या काफ़ी ज़्यादा होती है। और ख़ास करके मंदिर जो यहाँ का अनोखा दृश्य है, अद्भुत दृश्य है मंदिर का, उसको देखने के लिए लोग आते हैं। तो मैंने आपको बताया यहाँ पे आने के लिए आपको chhatarpur जो है मेट्रो स्टेशन उतरना पड़ेगा। मेट्रो स्टेशन से जस्ट बगल में है, आपको 100 कदम चलना पड़ेगा जो कि आपको पड़ जाएगा। या फिर वहाँ से आप रिक्शा वगैरह ले सकते हैं, अगर आप चल नहीं पाते तो 10 रुपये वो किराया लेगा, जो को आपको मंदिर की गेट के तक छोड़ेगा। यहाँ पे चप्पल, शूज वगैरह ये सामान वगैरह रखने का सुविधा है, बिल्कुल फ्री है, वो आप बाहर में रख सकते हैं और घूमने के लिए आप आ सकते हैं। chhatarpur मंदिर उतर के आपको यहाँ पे आना पड़ेगा। तो काफ़ी फेमस है, काफ़ी लोग जानते हैं यहाँ के बारे में। जो chhatarpur है वो मैनुअली जो है मंदिरों के लिए ही फेमस है और काफ़ी लोग यहाँ पे आते हैं घूमने के लिए। अभी जनसंख्या थोड़ी कम है बट काफ़ी भीड़ रहती है हमेशा। तो अभी फ़िलहाल इतना है। और ये पीछे का लोकेशन आप देख सकते हैं। एक बार मैं फिर से आपको पुनः दृश्य दिखाने का कोशिश करूंगा। जो यहाँ का मंदिर है ये खास करके ये है, यहाँ पे समाधि स्थल है जो कि ये सामने आपको नज़र आ रहा है। इस साइड पे सत्संग ग्राउंड है, जो है सत्संग समारोह का एक हॉल है बहुत ही बड़ा, वो है। आगे जो है वहाँ पे हनुमान मंदिर है जो कि काफ़ी बड़ा है, वो मैंने पहले भी आपको वीडियोज़ में दिखाया है, वो है यहाँ का खास हनुमान मंदिर। तो यहाँ पे आप आ सकते हैं, काफ़ी फेमस है, काफ़ी लोग यहाँ पे आते हैं और काफ़ी भीड़ होती है, काफ़ी जनसंख्या रहती है यहाँ, भीड़ हमेशा रहती है। कोई पैसा नहीं, कोई चार्जेबल नहीं है। आपको जो है मेट्रो स्टेशन उतर के वहाँ से आपको पैदल आना पड़ेगा या फिर आप वहाँ से 10 रुपये किराया दे के भी आ सकते हैं। तो ये था दोस्तों कि कैसे आप आएंगे और क्या क्या चीज़ें यहाँ का है। तो अगर आप इस चैनल पे नए आए तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और चैनल को जो है सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और चीज़ें मैं आपको जानकारी दूंगा, अगर और फिर कहीं चलता हूं तो नए जगह पे फिर वीडियो बनाएंगे। तो ये था जनरली जो मैंने आपको बताया कि ये चीज़ें यहाँ पे है ख़ास। और यहाँ पे आप ऐसे आ सकते हैं, chhatarpur मंदिर से आपको पैदल आना पड़ेगा या फिर आप ऑटो रिक्शा ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें थी यहाँ का इन्फॉर्मेशन जो मैंने आपको बताया। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं काफ़ी अद्भुत दृश्य है। और ये जो है वो शिवालय बनाया गया है और ये आप लोकेशन देख सकते हैं काफ़ी अद्भुत है। यहाँ पे पानी वगैरह भी अभी नहीं है, बट इसका वाटर फ्लो जो है वो अभी बंद है फ़िलहाल, लेकिन ये चालू रहता है। और ये था। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं रेन वाटर जो है ये बना हुआ प्रोजेक्ट, यहाँ से भी किया जाता है। तो ये था दोस्तों जनरली। वो जो पीछे आपको नज़र आ रहा है हनुमान मंदिर वहाँ पे है, वहाँ भी मैंने आपको दिखाया कि कैसे आप जाएंगे। तो ये पूरा ग्राउंड के अंदर ही है, जो सब कुछ इसके अंदर आप घूम सकते हैं, देख सकते हैं। और यहाँ पे बगल में धर्मशाला भी है, जस्ट इसके बगल में, वहाँ आप रुक सकते हैं। रात को रुकना है तो बहुत ही कम किराया है, जो स्टार्टिंग है रेट वो काफ़ी कम है, तो वहाँ भी आप रुक सकते हैं, रात को स्टे कर सकते हैं। अगर आप दूर दराज से आ रहे हैं तो आप यहाँ पे होटल ले सकते हैं, धर्मशाला ले सकते हैं, जो कि मंदिर परिसर का ही है, बगल पे है और काफ़ी सस्ता है। 300-400 रुपये पर डे के हिसाब से आपको मिल जाएगा। बाकी मंदिर के अंदर पे पानी पीने का सुविधा है, शौचालय की सुविधा भी है, आप देख सकते हो। और जगह जगह पे कैमरे लगे हुए हैं। और यहाँ पे आने के लिए आप अगर रुकना चाहते हैं तो ये बेस्ट तरीका है यहाँ पे रुकने का। जो होटल है बहुत ही कम दामों में है, तो यहाँ भी आप रुक सकते हैं। तो प्लीज़ अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। chhatarpur मंदिर अगर आप दिल्ली विजिट कर रहे हैं तो एक बार आप ज़रूर घूमें। chhatarpur मंदिर काफ़ी बड़ा एरिया में है और काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अद्भुत है, काफ़ी मस्त है। अगर आप ट्रैवल करने आए हैं तो एक बार ज़रूर घूमें और आपको रहने की भी सुविधा यहाँ पे मिल जाएगी। तो ये सारा कुछ जानकारी मैंने आपको दिया, अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.